हेलो स्टूडेंट्स, आज हम टेंथ क्लास की बुक का फर्स्ट चैप्टर है अ लेटर टू गॉड, इस चैप्टर को कवर करेंगे। पूरे चैप्टर को 50 सेंटेंसेस में लिखा हुआ है। इस वीडियो में आपको केवल 16 सेंटेंसेस कराऊंगा। जितने भी सेंटेंसेस होंगे उनके टेंस और जो वर्ड्स होंगे वो आपको बताता चलूंगा। शुरू करने से पहले आपको बताऊं, इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है, अगर हम थोड़ा-थोड़ा समय दें और इसे समझते चलें तो ये बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगी। कोई ऐसा नहीं लगेगा बहुत ही टफ लैंग्वेज है। और अगर इसे ना पढ़ो तो यही लैंग्वेज आपको दिक्कत करती है। थोड़ा-थोड़ा समय निकालते चलो, लास्ट तक पूरा वीडियो देखिएगा। और एक चीज़ ध्यान रखिए, इंग्लिश में अगर आप एग्जाम में अगर ये सोचते हो कि पास हो जाओगे तो हर कोई पास हो रहा है। मेन चीज़ है आपको नॉलेज कितनी है। पेपर में कुछ भी लिख कर आ जाओ, आज की स्थिति तो यह है कि अगर आपको एक आंसर याद है वो रट लिया और लिख दिया, मार्क्स मिल जाएंगे। ज़्यादा बेहतर ये होता है कि उसे समझ के लिखो। उससे क्या होगा कि जो आगे जब बड़ी क्लास में जाओगे, जब कंपटीशन फेस करोगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी। और वैसे भी पढ़े लिखे की पहचान क्या है, आपको लिखना आना चाहिए। और लिखना कब आएगा, जब इंग्लिश को समझते चलो। तो शुरू करते हैं। 16 सेंटेंसेस होंगे, एक एक चीज़ को मैं आपको क्लियर करता चलूंगा। Lencho एक गरीब किसान था। देखो इसमें कोई वर्ब नहीं है ऐसी जो ये बताए कि कार्य हुआ है। वर्ब मतलब क्या होता है, जैसे कार्य का होना, करना, जैसे खाना, जाना, रोना, पीटना, बोलना, ऐसा कोई वर्ड नहीं है। ये जो सेंटेंस होते हैं ये सिंपल सेंटेंसेस होते हैं, ये पास्ट में वॉज वर का यूज करते हैं और प्रेजेंट में होता है तो इज आर एम। जैसे he is a good boy, वो अच्छा लड़का है, he is a good boy, इसमें कोई वर्ब नहीं है। He was a good boy, they were brothers, वे भाई थे, दे वर ब्रदर्स, इसमें कोई कार्य हुआ है, दे वर ब्रदर्स, वे भाई थे, कोई नहीं। तो ये जो सेंटेंस होते हैं इनमें कोई वर्ब नहीं होती, मेन वर्ब नहीं होती, कोई एक्टिविटी नहीं होती है, तो इसमें कोई वर्ब नहीं है। पूरे सेंटेंस में Lencho था, Lencho सिंगुलर है तो Lencho वॉज, एक पुअर, एक हो गया आ, पुअर गरीब, फार्मर किसान, Lencho एक गरीब किसान था। तो सिंपल पास्ट में बना हुआ है। सेकंड सेंटेंस, देखो बहुत लेंथी सेंटेंस है, इसे शॉर्ट करो। सबसे पहले सब्जेक्ट ढूंढो। सब्जेक्ट कैसे ढूंढते हैं, जो सब्जेक्ट होता है वो होता है कि जो कार्य करे या जिसके बारे में बताया जाए। जैसे वह मार्केट जा रहा है, कौन जा रहा है, वह। तो जो कार्य करता है या जिसके बारे में बताया जाए। तुम्हें कौन पढ़ा रहा है, अब यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, तुम्हें कौन, अब यहाँ पे देखो कौन कार्य कर रहा है, पढ़ा कौन रहा है, कौन, तो कौन जो है वो सब्जेक्ट भी है और क्वेश्चन वर्ड भी है। तो यहाँ पे जो है वो वह सब्जेक्ट है, ये कार्य कर रहा है। वह अपने परिवार के साथ एक निचले पहाड़ी की शिखर पर रहता था, ये रहता था तो वह सब्जेक्ट हो गया। इसकी अब वर्ब ढूंढो, ये क्या कार्य कर रहा है, वह, वह कर रहा है रहता था। तो पहले इतना बनाओ, और रहता था, ता वाला कौन से होते हैं, पास्ट इंडेफिनिट। ये हम पास्ट इंडेफिनिट में बनाएंगे, डिड नहीं आई सेकंड फॉर्म। इसके बाद में बनाना अपने परिवार के साथ, विद हिज फैमिली। तो पहले देखते हैं ही लिव्ड, डिड नहीं आया सेकंड फॉर्म, वह रहता था विद हिज फैमिली, अपने परिवार के साथ। शिखर पर, पर के लिए होता है ऑन, ऑन द क्रेस्ट, शिखर, क्रेस्ट हो गया शिखर, चोटी।
एक निचली पहाड़ी की की के लिए आ गया ऑफ, अ लो हिल, लो हो गया निचली। इस सेंटेंस को एक बार देख लो, ये थोड़ा सा ऐसा लग रहा है दिक्कत कर रहा है क्योंकि इसमें कुछ क्रेस्ट वगैरह कुछ वर्ड्स आए हैं। बाकी सेंटेंस अगर हम देखें तो बहुत ही आसान है। थर्ड सेंटेंस, उसका खेत पके हुए मक्के से भरा हुआ था। अब ये जो सेंटेंस है उसका खेत, ये बात तो रही खेत की, तो ये सब्जेक्ट है, भरा हुआ था इसे बनाते हैं। ये भी सेंटेंस वैसा ही है जैसे he was a good boy, कोई वर्ब नहीं है, कोई मेन वर्ब नहीं है, जैसे खाना, जाना, रोना, पीटना। His field, था, था के लिए आ गया वॉज, सिंगुलर है, फील्ड चाहे थोड़ा हो चाहे ज्यादा हो वॉज आएगा। फुल भरा हुआ, ऑफ राइप कॉर्न पके हुए मक्के से। His field was full, ये जो फुल है ये ध्यान रखो ये एडजेक्टिव है। फुल की कोई सेकंड और थर्ड फॉर्म नहीं होती है। जैसे my stomach, मेरा पेट फुल था, was full, my stomach was full. अब यहाँ पे कोई सेकंड और थर्ड फॉर्म नहीं होती, फुल, फुल्ड, फुल्ड, फुलिंग, ऐसा कोई वर्ड नहीं होता, ये एडजेक्टिव है। तो यहाँ पे जो भरा हुआ है ये एडजेक्टिव है फुल। तो जैसे होता है ना his field was good, his field was full. Fourth sentence, उसका खेत घर से दिखता था। देखो ये जो सेंटेंस है इसको मैं आसान तरीके से बनाऊंगा। यहाँ पे जो उसका खेत है ये सब्जेक्ट है, खेत की बात हो रही है, था, था के लिए वॉज। ये भी बिल्कुल सिंपल तरीके से बनेगा, वॉज वर वाला है, कोई इसमें वर्ब का यूज नहीं करा। His field was visible, visible है दिखता। देखो इसकी कोई सेकंड और थर्ड फॉर्म नहीं होती विजिबल की, विजिबल, विजिबलिंग, ये कोई नहीं हुई ing form, visibling. His field was visible, उसका खेत दिखता था। घर से, घर से मीन्स फ्रॉम द हाउस, घर से। His field was visible. अब थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, अगर हम इसे कर दें his field was good, थोड़ा भूल जाओ विजिबल किया गया, उसका खेत अच्छा था, his field was good. तो गुड ना लगा के हमने क्या करा, विजिबल दिखता था, his field was visible, उसका खेत दिखता था। फ्रॉम द हाउस, घर से, विजिबल माने दिखता, ये एडजेक्टिव है, विजिबल यहाँ पे एडजेक्टिव है, इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म यूज नहीं होती है, होती ही नहीं है। वह एक अच्छी बारिश का इंतजार कर रहा था। देखो किसके बारे में बात हो रही है, वह ये, ये कार्य कर रहा है, वह ये सब्जेक्ट है, वह कार्य कर रहा है, और ये इंतजार कर रहा था, रहा था, तो पास्ट कंटिन्यूअस इंग फॉर्म आती है और वॉज वर का यूज करते हैं। तो वह के साथ में क्या लगाएंगे, वॉज, इंग फॉर्म लाएंगे, तो वह he was, ing form waiting, और इसके साथ में फॉर लगाते हैं वेट के साथ में, वह इंतजार कर रहा था, इतना हो गया, जो रेड कलर वाला था वो इतना है, वह इंतजार कर रहा था एक अच्छी बारिश का, एक के लिए आ गया आ, गुड अच्छी बारिश rain. He was waiting for a good rain. Six, ताकि, रट लो, ताकि मीन्स सो दैट, रट लो बिल्कुल। वह सब्जेक्ट है, अपने परिवार के लिए पैसा कमा सके। तो ये कौन कार्य कर रहा है? वह, ये सब्जेक्ट हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया, ये कार्य कर रहा है। और सके क्या होता है? सके कैन की पास्ट फॉर्म होती है कुड, ये मॉडल होते हैं, इनके साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। और कमाना होता है अर्न। वह पैसा कमा सके, अब देखो बनाओ उसे, वह पैसा कमा सके सो that ताकि ही कुड, वह सके अर्न, पैसा कमा सके, पैसे के लिए मनी लगाएँगे, पैसा नहीं लिखेंगे मनी, वह रुपया कमा सके परिवार के लिए, के लिए आ गया फॉर, बिल्कुल एग्जैक्ट ठीक बैठ गया, हिज फैमिली, परिवार के लिए पैसा कमा सके। सेवेंथ, बारिश शुरू हुई। देखो शुरू हुई, ये पूरी स्टोरी जो है ये पास्ट में है, पास्ट इंडेफिनिट में ज़्यादातर सेंटेंसेस होंगे, कुछ पास्ट कंटिन्यूअस में होंगे, कुछ पास्ट परफेक्ट, एक दो ऐसे सेंटेंस होंगे जो फ्यूचर में होंगे लेकिन वो भी पास्ट के सेंस में हम बनाएँगे। बारिश शुरू हुई थी, पास्ट इंडेफिनिट बनाएँगे, the rain started, rain did नहीं आया सेकंड फॉर्म, बारिश शुरू हुई थी, रेन स्टार्टेड कॉमा जैसे दिया वैसे करा कॉमा, इसलिए सो Lencho खुश हुआ था। अब देखो Lencho खुश था, था के लिए वॉज वर, वॉज आएगा, Lencho वॉज खुश था, Lencho वॉज हैप्पी। तो जैसे होता है ही वॉज गुड, तो ही वॉज हैप्पी, Lencho खुश था। अच्छा हुआ के लिए लगाएँ तो Lencho खुश हुआ, तो उसमें हम बिकम की सेकंड फॉर्म लगा देंगे, बिकेम, सेकंड फॉर्म है हुआ, Lencho खुश हुआ, Lencho बिकेम हैप्पी। कैसे भी इसे बना सकते हैं फिर सेंटेंस, वह अपने शरीर पर बारिश महसूस करने के लिए बाहर गया। बहुत लंबा सेंटेंस है, इसमें सब्जेक्ट ढूंढो, सब्जेक्ट क्या है, वह ये कार्य कर रहा है, वह कार्य कर रहा है, ये सब्जेक्ट है। इससे वर्ब रिलेटेड कौन सी है, वह बाहर गया, बिल्कुल सिंपल है, गया था, पूरी स्टोरी पास्ट में, पास्ट इंडेफिनिट में बना दो। वह बाहर गया था, जाना क्या होता है, गया, गो, गो की सेकंड फॉर्म बिल्कुल रट लो, ये छोटी क्लास से ही रटनी शुरू करने देनी चाहिए, वरना आप याद कर लो। ही वेंट, वह बाहर गया, आउटसाइड, he went outside. Verb की फॉर्म्स जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उन्हें याद कर लो, जरूरी नहीं सारी सारी याद करो। जब वर्ड आते हैं तो वो खुद ब खुद हमारे दिमाग में बैठते चले आते हैं। मुझे भी शुरुआत में बहुत दिक्कत हुई, एक एक वर्ड के तीनों तीनों फॉर्म रटते थे, भूल जाते थे, फिर रटते भूल जाते। इंपॉर्टेंट याद करो, मार्क कर लो, मुझे ये, ये, ये याद करनी है, वही रिपीट होती रहती हैं और वही एक बार जब रिपीट होती हैं हमारे दिमाग में बैठ जाती हैं। तो जरूरी है सारी याद करो। ही वेंट आउटसाइड, वह बाहर गया महसूस करने के लिए। देखो इंग्लिश और हिंदी दोनों अलग लैंग्वेज हैं। अब जरूरी नहीं है कि जो हिंदी में वर्ड लिखा हो उसका सेम इंग्लिश में वर्ड निकल रहा है। यहाँ पे के लिए के लिए हम जो है फॉर जनरली लगाते हैं, यहाँ पे के लिए के लिए हम टू लगाएँगे।
फील, महसूस करने के लिए, तो टू यहाँ पे के लिए, टू फील, ये जो है टू के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से जोड़ दिया। सेंटेंस है ही वेंट आउट, वह बाहर गया। पूरा सेंटेंस अगर देखें तो ये इतना लगभग बन गया है, वह बाहर गया। जब हम सेंटेंस को आगे बढ़ाते हैं तो हम टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से जोड़ देते हैं। सेंटेंस है उसे आगे बढ़ाया तो टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से जोड़ दिया, यहाँ पे टू फील से जोड़ दिया। महसूस करने के लिए, महसूस करना फील, और के लिए के लिए टू आ गया। द रेन, बारिश को महसूस करने के लिए। ऑन हिज बॉडी, शरीर पर, शरीर पर, कितना हो गया नाइन्थ। Lencho के लिए बूंदें नई सिक्के की तरह थी। ये जो है Lencho के लिए, ये अगर हम इसे छोड़ भी दें, मेन सेंटेंस ये है, बूंदें नई सिक्के की तरह थी, इसे हम बाद में बना लेंगे। बूंदें जो है प्लूरल है, कई सारी हैं, तो रेन ड्रॉप्स की तरह थी, वॉज वर आएगा, इसमें कोई वर्ब नहीं है, कार्य का करना या होना वाली चीज नहीं है, जैसे खाना, जाना, रोना, पीना, कोई ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे क्या है, रेन ड्रॉप्स जो थी, वॉज आएगा वर, देखो रेन ड्रॉप्स वर, इसे देखो द रेन ड्रॉप्स, अपनी मर्जी दा लगा दें, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। वर थी, रेन ड्रॉप्स वर की तरह, की तरह माने like, rain drops were like, rain drops were like, rain drops की तरह थी न्यू कॉइन्स, न्यू कॉइन्स की तरह थी फॉर Lencho. ये जो फॉर Lencho है इसे हम शुरू में भी लिख सकते हैं। For Lencho the rain drops were like new coins. इसे एक बार देखते चलो, ध्यान से देख लो इसे। टेन सेंटेंस है, अचानक, सडनली, बिल्कुल रट लो, बिल्कुल रट लो, अचानक जहां पे भी आए एकदम से लिख दो, अचानक तेज हवाएं चलने लगी। देखो लगी वाले सेंटेंस जो होते हैं, जो लगा होता है, इसमें बिगिन टू यूज करा जाता है। ये पास्ट में स्टोरी, तो हम बिगिन टू यूज करेंगे, ये यूज करेंगे, और साथ में स्टार्ट, स्टार्ट की यहाँ पे सेकंड फॉर्म लगाएंगे, स्टार्टेड। तेज हवाएं चलने लगी, suddenly strong winds began to blow, began to लगी, बिगेन टू ब्लो, और यहाँ पे हम कर सकते हैं स्टार्टेड टू ब्लो। अच्छा एक चीज और है, बिगेन टू ब्लो है, स्टार्टेड टू ब्लो, इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं बिगेन ब्लोइंग, टू हटा दो, टू को हटा दो और इंग फॉर्म से कर दो, बिगेन ब्लोइंग या स्टार्टेड ब्लोइंग, टू हटा दो, ऐसे इंग फॉर्म में कर दो, स्टार्टेड ब्लोइंग। तो लगा मीन्स होता है बिगिन और स्टार्ट, दोनों यूज कर सकते हैं, बिल्कुल रट लो। लगा, वह जाने लगा, ही पास्ट में बना लो, पास्ट एंड डेफिनेट में, ही बिगेन सेकंड फॉर्म में, ही बिगेन go, वह जाने लगा। He began, second form he began to go और he started to go, he started going. Eleven sentence, और ओले गिरने लगे, और के लिए एंड हो गया। अच्छा, ओले गिरने लगे, ओले रट लो, हेल स्टोन्स लगे, फिर वो ये आ गया बिगेन टू या फिर started, hail stones started to fall, यहाँ पे टू फॉल या फिर फॉलिंग, कैसे भी कर दो। अच्छा, बिगेन भी लगा सकते हैं, hail stones began to fall. एक बार बतला रहा हूँ, hail stones began to fall, hail stones began from falling, hail stones started to fall, hail stones started falling. बिल्कुल आसान है, लगे के तौर पे हम बिगिन या स्टार्ट लगाते हैं। ट्वेल्थ, मक्के के खेत नष्ट हो गए। अब देखो ये जो सेंटेंस है मक्के के खेत, मक्के के खेत क्या हो गया, कॉर्नफील्ड। अब यहाँ पे अपनी मर्जी से प्लूरल मानो या सिंगुलर मानो, मैंने इसे प्लूरल मान के बनाया, नष्ट हो गए थे, थे पूरी स्टोरी पास्ट में, तो यहाँ पे पैसिव वॉइस में बनाया है। अब लग नहीं रहा लेकिन ये पैसिव वॉइस में बनाया है। द कॉर्नफील्ड्स, इसे सिंगुलर कर सकते हो, कॉर्नफील्ड भी कर सकते हो, तो वॉज आ जाएगा, अपने हिसाब से कर सकते हो, cornfield was destroyed, third form है ये, ये पैसिव वॉइस में है, पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस है। द कॉर्नफील्ड्स वर डिस्ट्रॉयड, छिपा हुआ है, by hail stones. Cornfields जो थे वो ओलो द्वारा तबाह हो गए, नष्ट हो गए। कॉर्नफील्ड्स मक्के के खेत, हेल स्टोन्स, हेल स्टोन्स ओलो के द्वारा नष्ट हो गए। इसे एक्टिव वॉइस में ही बना सकते थे, लेकिन एक्टिव वॉइस में इस वजह से नहीं बनाया क्योंकि हेल स्टोन्स पहले आ गया, वही स्टोरी में मैंने हेल स्टोन्स लिखा। ज़्यादा क्या करा कि जो सेंटेंस है उसे पैसिव वॉइस बना दिया कि कुछ सेंटेंस पैसिव वॉइस में अच्छे लगते हैं, इसे एक्टिव वॉइस में बना सकते हो, एक्टिव वॉइस में कोई दिक्कत नहीं है, वो भी सही होगा। एक्टिव वॉइस में क्या होगा, हेल स्टोन्स पास्ट इंडेफिनिट बनाएंगे, सेकंड फॉर्म आएगी, वॉज वर तो आता नहीं है, डिड नहीं आया second form. Hail stones destroyed the corn fields, the corn, hail stones ने F I E L D S, hail stones ने डिस्ट्रॉय कर दिया कॉर्न फील्ड्स को, तो ये जो है एक्टिव वॉइस में बन गया। थर्टीन सेंटेंस, खेत बर्फ से ढक गए थे। अब देखो इसमें खेत बर्फ से ढक गए थे, सेंटेंस को रीड करो, खेत फील्ड सिंगुलर मान लो, थे, थे के लिए वॉज, कोई वर्ब नहीं है इसमें, एक्टिविटी नहीं है, खाना जाना रोना पीटना कोई ऐसा नहीं है, तो द फील्ड वॉज थे कवर्ड विद स्नो। अब देखो कवर्ड लग रहा है कि ये जो है थर्ड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है, लेकिन ये एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है विद स्नो। विद यहाँ पे जो है इसका मतलब ऐसा लग रहा है से, से के तौर पे यूज करा है, स्नो से। तो इंग्लिश और हिंदी दोनों अलग लैंग्वेज है, यहाँ पे हमने विद यूज करा है, से के तौर पर हम फ्रॉम लगाते हैं, लेकिन यहाँ विद आएगा क्योंकि इंग्लिश एक अलग ही लैंग्वेज, ध्यान रखना होगा इसमें आप। The field was covered, covered को भूलो एक मिनट को और इसे देखो, the field was good, field अच्छा था, इसे इतना देखो द फील्ड वाज गुड, तो गुड ना लग के हमने जो है लिखकर कवर्ड लिखा, द फील्ड वॉज कवर्ड। तो ये जो कवर्ड है ये गुड की तरह है, जैसे गुड होता है ना अच्छा, ऐसी कवर्ड मीन्स ढका हुआ, ये एडजेक्टिव है। गुड भी एडजेक्टिव होता है और कवर्ड भी एडजेक्टिव होता है। एडजेक्टिव थर्ड फॉर्म से बनते हैं, ये कवर्ड जो है एडजेक्टिव है। The field was covered, field ढका हुआ था, ये एडजेक्टिव है। विद स्नो, स्नो से, तो यहाँ पे विद को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे जैसे बनाओगे इंग्लिश में जब हम बनाते शुरू करते हैं तो शुरुआत में दिक्कत हुई, बाद में समझ में आया था कि भाई ये यूज क्यों हुआ। Lencho ने फसल खो दी थी। तो देखो ये जो सेंटेंस है खो दी थी, ये पास्ट इंडेफिनिट में भी बना सकते हो और पास्ट परफेक्ट में भी बना सकते हो। पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट परफेक्ट में यहाँ पे कोई ज़्यादा अंतर नहीं निकलेगा। भाई पास्ट परफेक्ट क्या है कि ऐसा हो चुका था, वर्क कंप्लीट हो चुका था, पास्ट इंडेफिनिट पास्ट में स्टोरी है, पास्ट इंडेफिनिट में बना सकते हो। मैंने इसे पास्ट परफेक्ट में बनाया क्योंकि ऐसा हो चुका था। अगर पास्ट इंडेफिनिट बनाओ तो भी गलत नहीं माना जाएगा। Lencho had, third form lose की लॉस्ट क्रॉप, पास्ट इंडेफिनिट बनाते तो हैड नहीं आता, सेकंड फॉर्म यही रहती। Lencho had lost crop. Fifteen sentence, लेकिन रट लो, पता होगा वैसे तो, बट उसका भगवान में विश्वास था। अभी जो सेंटेंस है उसका भगवान में विश्वास था, तो पास वाले सेंटेंस करें आपने, जैसे मेरे पास कार है तो प्रेजेंट में होता है तो हैज है, और पास्ट में होता है तो हैड। मेरे पास कार है, आई हैड आ कार। इसे हम ऐसे भी बना सकते हैं, उसका ही भगवान में विश्वास था, तो पास के सेंस में अगर पास यहाँ पे फिट नहीं हो रहा, लेकिन हम पास में लगा सकते हैं ही हैड फेथ, उससे विश्वास था, ही हैड फेथ, पास के सेंस में लगा दिया, he had faith in God, भगवान में। इसे पास्ट इंडेफिनिट में बना सकते हो, डिड नहीं आएगा, सेकंड फॉर्म, ये सेकंड फॉर्म है, believed, he believed in God, भगवान में, in God, he believed in God. देखो यहाँ पे हैड के सेंस में बनाया, पास्ट में he had faith in God, उसका भगवान में विश्वास था, ही बिलीव्ड इन गॉड, वह भगवान में विश्वास करता था। थोड़ा सा जो है टेंस चेंज हुआ है, लेकिन सेंस बिल्कुल सेम है। लास्ट सेंटेंस करेंगे सिक्सटीन, बाकी के अगले वीडियो में करेंगे। बहुत लेंथी सेंटेंस है, पहले छोटा कर लेते हैं। उसने, ये सब्जेक्ट इसका ये कार्य कर रहा है, उसने निर्णय लिया।
उसने निर्णय लिया, पास्ट इंडेफिनिट है, निर्णय लिया था था तो ही डिसाइडेड भगवान से मदद के लिए एक पत्र लिखने का। अब देखो ही डिसाइडेड सेंटेंस जब आगे बढ़ाते हैं हम तो टू से जोड़ देते हैं लिखने का, to write. He decided to write, उसने लिखने का निर्णय लिया, तो टू यहाँ पे जो है ही डिसाइडेड टू राइट, उसने लिखने का निर्णय लिया। दो वर्ब है और दो वर्ब को हमने जो है टू से जोड़ दिया। सेंटेंस को जब बढ़ाते हैं तो टू से जोड़ देते हैं। To write a letter, write a letter, letter लिखने का, इसी को आगे कर दिया राइट अ लेटर, लेटर लिखने का, टू God भगवान को, टू मीन्स यहाँ पे को आ गया, भगवान को लिखने का, फॉर हेल्प, फॉर मीन्स के लिए, फॉर हेल्प के लिए हेल्प। यहाँ पे सेंटेंस पूरा हो गया है पास्ट इंडेफिनिट में, ही डिसाइडेड उसने निश्चय करा, to write a letter, letter लिखने का भगवान को फॉर हेल्प। स्टूडेंट्स 16 सेंटेंसेस थे, पूरा वीडियो 50 सेंटेंसेस का होगा, एक एक वर्ड मैंने आपको बताया है। अगर कोई कमी रह गई है तो आप फीडबैक में कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, अगले वीडियो में इंप्रूव करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में स्टूडेंट्स, गुड बाय।